Everyone, welcome back to the Saamajik Guru channel. आज हम करने जा रहे हैं class 9th के सोशल स्टडीज के कॉम्पिटेंसी एनहेंसमेंट प्लान की वीकली प्रैक्टिस शीट नंबर 2, जो कि पंजाबी और इंग्लिश मीडियम दोनों ही स्टूडेंट्स के लिए है। तो बिना देरी किए वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि यहाँ पर इस तरह का हेल्पफुल कंटेंट अपलोड होता रहता है। तो बच्चों सबसे पहला क्वेश्चन जो हमसे पूछा गया है वो है, as you know that imaginary line called the equator divides the earth into two equal halves. अब जैसे आपको पता है कि जो इक्वेटर है वो अर्थ को दो बराबर हिस्सों में बांट देता है, ठीक है। तो जो ऊपर का हेमिस्फीयर है, ठीक है, हेमिस्फीयर क्या होता है, अर्धगोला, ठीक है। तो जो अपर हेमिस्फीयर है वो उसको किस नाम से जाना जाता है, तो उसको कहा जाता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, you live in India, आप इंडिया में रहते हैं, where it is currently 7:30 PM, जहाँ पे साढ़े सात बजे हैं शाम के। Your friends live in a country where the local time is fixed according to the prime meridian. आपका जो फ्रेंड है वो उस कंट्री में रहता है जहाँ पे प्राइम मेरिडियन के अकॉर्डिंग टाइम जो है वो फिक्स किया जाता है। So tell me what that time will it be now where your friend lives. तो जहाँ पे आपका दोस्त रह रहा है वहां पर अभी कितना हुआ होगा, ठीक है। तो 2 पीएम का टाइम होगा, ये दोनों ही 2 पीएम लिखा है, एक को एएम कर दो, हमें हमारा आंसर जो है वो 2 पीएम होगा। क्यों होगा? क्योंकि बच्चे जो प्राइम मेरिडियन होता है, ठीक है, वो आईएसटी से 5 आवर्स 30 मिनट पीछे होता है, ठीक है। तो अभी अगर यहाँ पर 7:30 हो रहा है तो 5:30 जो है वो पीछे होता है, 5:30 इसमें से माइनस कर दोगे तो जो है वो क्या आ जाएगा, 2, ठीक है। तो 2 पीएम जो है आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, based on the rays of the sun falling on the earth. तो जो सूरज की रोशनी, जो मतलब कि सूरज की जो किरणें हैं वो जो अर्थ पे पड़ रही है, उसके according the earth has divided into different region. तो अर्थ को जो है वो अलग-अलग रीजन्स में जो है वो बांट दिया जाता है। Which of the following is a tropical region. तो ट्रॉपिकल रीजन जो है वो कौन सा होगा, तो tropical region of Cancer to the line of Capricorn के बीच में लाई करता है, तो सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट है, ठीक है। तो पंजाबी मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए देख लेते हैं, पहले क्वेश्चन का आंसर है उत्तरी अर्धगोला, ठीक है। इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर 2 है इसका जो है वो शाम के जो है वो 2 बजे, ठीक है। तो इसके बाद क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है तो वो कर्क रेखा, तो मकर रेखा दे विचाल विचाले दा क्षेत्र हो जाएगा, ठीक है, जो ये हो गया आपका। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 जो आपसे पूछा गया है वो है the region between the Arctic circle and the north pole. तो आर्टिक सर्कल और नॉर्थ पोल के बीच में जो है वो कौन सा रीजन जो है वो लाई करता है, तो कोल्ड हीट सेगमेंट, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, in which hemisphere of the earth is the line of Capricorn located. तो लाइन ऑफ कैप्रिकॉर्न जो है वो कहां पर लोकेट करता है, सदर्न हेमिस्फीयर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does the blue colour in the globe represent. तो ये ब्लू कलर दिखा रहा है, ये क्या रिप्रेजेंट करता है, वाटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the lines seen from top to bottom in the globe called. तो टॉप टू बॉटम जो लाइन जाती है उस लाइन को क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है लॉन्गिट्यूड्स।
तो आगे बढ़ने से पहले आपने अगर वीकली प्रैक्टिस शीट वन जो है उसके आंसर्स चाहिए तो हमारे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, आप वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। मैं आई बटन पे उसका लिंक दे दूँगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which major latitude passes through India's Gujarat, Madhya Pradesh, Chhattisgarh and West Bengal. तो कौन सी जो लैटिट्यूड है वो यहाँ से पास होती है? तो आंसर है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ठीक है, पंजाबी मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए देख लेते हैं शीत ताप खंड। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव जो है उसका हो जाएगा दक्षिणी अर्धगोलार्ध, दक्षिणी अर्धगोलार्ध। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है पानी। क्वेश्चन नंबर सेवन जो है उसका हो जाएगा दिशांतर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट जो है इसका हो जाएगा कर्क रेखा। ठीक है, इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर नाइन जो हमसे पूछा गया है वो है कि अ फ्यू इयर्स अगो है, a few year ago your friend went on a sea voyage. तो समुद्री यात्रा पर आपका दोस्त गया, उसको काफी ज्यादा डिफिकल्टीज का सामना करना पड़ा क्योंकि उसको डायरेक्शन प्रॉपरली नहीं पता था। Instead if you were to go on a sea voyage, अगर आपको जो है वो समुद्री यात्रा पर जाना पड़े तो आप अपने साथ कौन सा डिवाइस लेकर जाओगे कि आपको डायरेक्शन वाइज जो है वो दिक्कत ना आए? तो आंसर है मैग्नेटिक कंपास। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन है which direction is upward shown in map. तो मैप में जो अपर डायरेक्शन है वो कौन सा होता है? नॉर्थ का। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन है which of the following statement about maps is true. इसमें से मैप के लिए कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है? ठीक है, map gives information about the direction of any place. ठीक है, बिल्कुल है ना, किसी भी डायरेक्शन मैप जो है वो डायरेक्शन का जो इन्फॉर्मेशन देता है। From map we know the distance from one place to another. Map के थ्रू हम एक जगह से दूसरी जगह का डिस्टेंस जो है वो पता कर सकते हैं। स्टेटमेंट ए करेक्ट है बट बी गलत है, तो ये गलत है हमारा। ठीक है, both statement A and B are correct, तो दोनों ही ए और बी स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमने डी ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया। अगला क्वेश्चन है what does the colour yellow represent in coloured map. तो कलर्ड मैप में येलो जो है वो कौन सा कलर जो है उसको शो करता है? हाई ऑल्टीट्यूड प्लेसेस को। ठीक है, तो ये हाई ऑल्टीट्यूड प्लेसेस को शो करता है। जो स्नो होता है वो व्हाइट कलर से रिप्रेजेंट किया जाता है, जो माउंटेन्स होता है वो ब्राउन कलर से किया जाता है, है ना, और जो प्लेन्स होता है वो ग्रीन कलर से किया जाता है। अगला क्वेश्चन है what is the exact model of the earth called. तो अर्थ के मॉडल को क्या कहा जाता है? ग्लोब। ठीक है, पंजाबी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए जो है वो देख लेते हैं इसका आंसर चुंबकीय कंपास हो गया। क्वेश्चन नंबर टेंथ जो है उसका आंसर जो है वो उत्तर हो गया। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ जो है इसका जो है वो मतलब कि जो ऊड़ा और एड़ा है दोनों ही ठीक है। ठीक है, इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है इसका है ऊंचियाँ थावा। ठीक है, तो ये ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो आपसे पूछा गया है वो है while studying the map you find that some standard symbols are made. तो जब मैप पढ़ते हो तो आपने देखा होगा कि कुछ स्टैंडर्ड सिंबल माने बनाए जाते हैं बेसिकली जो वर्ल्ड में हर जगह मान्य होता है, ठीक है, माने जाते हैं। These symbol are made for which of the following in the map. तो ये सिंबल किन किन चीजों के लिए बनाए जाते हैं? इंटरनेशनल रेल एयरवेज के लिए बनाए जाते हैं, रेलवेज के लिए, गैस पाइपलाइन। तो आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ दीज. ठीक है, अगला क्वेश्चन है, if you were to study historical events like wars, expansion of civilization, तो अगर आपने युद्ध के बारे में पढ़ना है, सिविलाइजेशन का कैसे एक्सपेंशन हुआ यानी विस्तार हुआ उसके बारे में, या इंपॉर्टेंट जर्नीज के बारे में पढ़ना, तो आप इसमें से कौन सा मैप का इस्तेमाल करोगे? तो आंसर है हिस्टोरिकल मैप्स। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 13 पंजाबी मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए देख लेते हैं। नंबर थर्टीन का आंसर जो है वो ग्लोब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन उपरोक्त सारे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ ऐतिहासिक नक्शे। तो बच्चों ये वीडियो हो जाती है हमारी यहीं पे खत्म। इनकेस आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कीजिए, आपको रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी। Thank you very much and all the best for your test. Bye bye.